बैंक के डैसबोर्ड पर यह देखिए यहाँ पर मैंने अपनी मर्चेंट आईडी लॉगिन कर रखी है और फीनो पेमेंट बैंक का डैसबोर्ड जो होता है वो कुछ इस तरीकेश होता है इसमें कई सारी सर्विसेस हैं जैसे की टू वीलर एंसुरेंस वगरह से लेते हुए म money transfer का जिसमें आप micro ATM यानि की ATM के दवारा भी money transfer कर सकते हैं या पैसा निकाल सकते हैं और A.E.P.S. यानि की fingerprint से भी आप पैशा निकाल सकते हैं यह सारी चीजह इसकी service की बात हो गई इसमें services बहुत जादा हैं अच्छी हैं तो चलिए एक एक कर के हम बात कर लेते हैं कि इसक पहले बता दे कि इस की मरचेंट आइडी अगर आप सिर्फ आईडी और पार्शवीर लेने चाहते हैं याँ इसमें आप markicoatm का system नहीं लेना चाहते हैं, आपके कि आइडी में करे दो भीनना दो कर दो सब्सक्राइव, बिंपेट नहीं दो supervision लेकिन यदि आपने पहले आईडी ले लिया है तीन हजार की और अब आप चाहते हैं कि आपको पिन पैड डिवाइस भी मिले तो यह डिवाइस आपको छे हजार की पढ़ जाएगी यानि आपको दो हजार उपय का नुस्कान उठाना पढ़ जाएगा तो अगर आप ऐसा आपको नीड है कि आपको पिन पैड डिवाइस और आईडी दोनों चाहिए तो आप साथ हजार वाली ले लिए अगर आपको जरूरत नहीं है एटियम से पैसा आप बिड्रॉल नहीं कर सिर्फ आदार से ही आप पैसा निकालना चाहते हैं तो आपके लिए तीन हजार वाली आईडी बेस्ट होगी तो यह तो हो गई कि मर्चेंट आईडी कितने की पड़ेगी अब बात कर लेते हैं कि इसकी बेलकम किट यानि अगर आप कस्टमर का एकाउंट ओपेन करते हैं त जब भी आप किसी किस्टमर का एकाउंट ओपेन करेंगे तो यह किट का पैसा आपको आपके खाते में वापस मिल जाएगा चलिए बात कर लेता हैं फीनो कमिशन की कमिशन की बात करें तो यह कमिशन एईपीस पे 0.18 परसेंट देता है और एटीम पर 0.20 परसेंट देता है जिसका मैकसिमम लिमिट हम आपको बता दें एईपीस से 6 रुपए और एटीम से मैकसिमम 10 रुपए तक यानि अगर आपके 0.18 परसेंट के हिसाब से 6 रुपए से ज्यादा कमिशन बनते हैं तो आपको सिर्फ 6 रुपए पेट करेगा अगर आप इससे ज्यादा कमिशन चा अगर आप मनी ट्रांसपर करते हैं किसे खातें पैशा भेजना चाहते हैं दूसरे के तो आपको एक रुपए से लेकर एक हजार तक के बीच में 10 रुपए का चार्ज देना पड़ता है मिनिमम आप इसमें 100 रुपए ट्रांसपर कर पाएंगे यह ख्याल रखिएगा आपक के लिए लगेगा अगर आप मर्चेंट है तो आपका एक आशा यूनिक अकाउंट होगा जिसे आप एड़ कर लेंगे तो उसमें पैसा नहीं लगेगा ट्रांसपर करने का तो चलिए हमने तो यह सारी चीज़े इसमें डेसकस कर लिया आप थोड़ा सा हम आपको दिखा दे लिए कमिशन चार्ट आपको दिखा देता हूं कि इसमें कितना मिला है फ्रेंड्स देखिए आपे मैंने अभी अभी 800 रुपे इसमें बिड्रॉल किया था जिसमें मुझे 1 रुपे 37 पैसे कमिशन के रुपे मिल गया है यानि कि वही 0.18 से थोड़ा सा कम क्योंकि TDS कर जात तो यह तो हो गया इसके कमिशन के बारे मैंने जैशाग के आपको बता दिया इसमें कई शारी सर्विसेस हैं उसमें आप जैशे की 2-wheeler insurance, mobile HR, DTS, DTS, जैशाग मैंने आपको बता यह सारी चीजे कर पाएंगे इससे इसकी सर्विसे और इसके सर्वर की अगर बात करें तो अ अगर हम आईडी इसका लेना चाहे तो कैसे ले सकते हैं इसकी आईडी लेने के लिए आपको कहीं परशान होने की जरूरत नहीं है किसी को पर भरोसा मत करिए क्यूंकि फीनों के नाम पर बहुत सारा प्राट हो रहा है इसमें मैं देख रहा हूं बहुत सारे लोग इसके फ प्राट हो सकता है। तो चलिए मैंने तो यहां पर बता दिया आपको उसके बाद से मैं बात कर लेता हूं सेविंग काउंट के तो सेविंग काउंट अगर पीनो में खोलना चाहते हैं तो उसके लिए थोड़ा सा डिसे ड्वांटेज है क्योंकि उसमें आप जैसे ही आप एकाउंट ओपन करते है एक साल के लिए सर्विस का चार्च यह सारी चीजे इसमें सोड़ा सा प्रॉब्लम है बाकि अगर आप सेविंग काउंट ओपन कर लेते हैं तो उसे आप मोबाइल बैंकिंग नेट बैंकिंग यह सारी चीजे चला पाएंगे अच्छी से यूज कर सकते हैं आई हो वीडियो आपको समझ में आ गया होगा कि यह फिनो मर्चेंट इडी कितने की है और में वेलकम किट का क्या चार्ज है कमिशन कितना है और यह ट्रांसफर पर कितना चार्ज लेता है तो चलते हैं मिलेंगे अगले वीडियो में आपको अगर वीडियो पसंद आया तो से प्लीज लाइ विडियो थेंक्स तो आल यहें